नमस्कार दोस्तों मुझे वामी तन्य आप चोई रहाच अम्रुद क्लासिस यूट्यूब चैनल अम्रुद क्लासिस ने अंदर आपनों हार दिख स्वागत छे दोस्तों आजे आपना लेक्चर ने अंदर रिटेनिंग वोल्ड नो संपून अभ्यास करवाना ची ये संपून अभ्यास नाथी करें हलाव नी तू यार पगना मार नमस्कार दोस्तों मुझे वामी तन्य आप जाई रहाच अम्रुद क्लासिस यूट्यूब चैनल अम्रुद क्लासिस ने अंदर आपनों हार दिख स्वागत छे दोस्तों आजे आपड़े डियार्स येस ने अंद अंदर आवी रही छे दोस्तों एटले क्विक एग्जांपल हूं सोल कराव माटे जही रही हो चू अन्य एन अंदर पन जे जी ट्यूब एग्जाम ने अंदर मौस टाइन पीछे एन उपर जू वदारे फोकस करवानों चू तो आखो एग्जांपल आपने नहीं करिये डि डिजाइन उप स्टेम माझे कर्टेल मेंट छे ने दोस्तों एनू एक्सरस मजानू शॉटकट मेथड आपनी पास अवेलेबल छे टेक्सबुक ने अंदर तमें जोसो तो कर्टेल मेंट छे बहुझ लाम्बू स्टेप कर्यू छे अन्य एना ती गणा बदा विद्या त्य करीशु आजे अन्य रिटेनिंग वळनो एक्जांपल तमने टलो व्यवस्तित आवली जसे कि तमारू जे टेंशन चेन आफैंकर से रिटेनिंग वळकि एक्जांपनी अंदर 14 मांकश रिटेनिंग वळ पुछाये दर वक्त होई अच्छे आन्ने आपनी पासे बे एक्जा परफेक्ट करी देवानी काउंटर फोर्ट ना स्टेप्स काली जो अमुक्ष्टेप कॉमन आवे छे अमुक्ष्टेप्स पड़े छे तो यह अलग थी जो सो तो ठीक चे नहीं जो सो तो पड़ बांदो नहीं आवे पड़ा केंटी लिवर एक खास तमारे करवानी चे आपने शरुवात करिए दोस्तों आपनी पासे जे गिवन डेटा चे यह एक्जांपल नंबर वन नाक चे तमारी पासे कद आच बूक होए तो यह अंदर जू और नहों होए तो डेटा रीड करू चू अन्ने स्क्रीन उपर पन तमने देखा से डिजाइना केंटिलीवर रिटेनिंग वॉल तो रिटेन दी अर्थ ओफ हाइट 5.5 मिटर अबोव लोवर ग्राउंड लेवल तमें जो में लख्यू छे अर्थ रिटेन करवानू छे क्या सुदी 5.5 मिटर सुदी एक के भी रितना समझवानू यह लख्यू छे के अबोव लोवर ग्राउंड लेवल तो आज हुओ अब फिगर चुओ यहां आ ग्राउंड लेवल छे ग्राउंड लेवल थी 5.5 मिटर नी हाइट सुदी आपडे और्थ रिटेन करी सा केवी रिटेनिंग वॉल डिजाइन करवानी छे ओके हाइट आपी छे फिक्स बेसिक डाइमें लोफ इंटर्नल फ्रिक्षन 30 डिग्री मियू आपक्यू छे 0.5 कोफिशेंट फ्रिक्षन के वाइट यूनिट वेट ओफ सोल एट एनिदेंसिटी 18 म 20 अने एफी 415 आपडा ग्रेड आवेला छे बराबर तो आप रमाने तमने आपे लू छे अब त्रोन माक्स नी अंदर त रातमाक्स मा पुछेली छे तम्हें चुओ वन बाई वन तमने समझावी दो चोने एक्जम्पल आखो गोखावड आवी दो चुओ के क्याम याद राख सो प्यल्लू तमारे सरुवात करवा नीचे कोफिशेंट ओफ और्थ प्रेसर फटा फट तमारे कैलक्यूलेट कर लि जरूरी छे जीरो पॉइंट थ्री त्री त्री आउसे टेक्सबुक मां वन बाई थ्री लखेल हूँचे गम में तिम लखो चाल से के पी अतले आनो रेसिप्रोकल इन्वर्स करना को वन अपन के ये त्री जमने जवाब मल से जो आप रहमाने कर सो तो टू पॉइंट नाइ वस्तित काम काज करवानुचे चलो फटा फट बेजिक डाइमेंशन्स जे त्रोण माक्स ने अंदर छे फिक्सदी डाइमेंशन ये आपने करवा माटे जही रहा ची आप फिगर तमें ड्रो करना चो दोस्तों ता बद्दा स्टेप ने सिक्वन्स तमने खबर पड़ी जैस फांडेशन के लूँ नीचे करीशों तो त्यां थी शरुवात था से देप्थ ओफांडेशन ये पेलवा वस्तो आपने मल से ये ना पछी आपने मल से बेस स्लेब नी वीर्थ फाइंड करीशों दी जो प्यालु आ प्रदक्शिनाच करवानी छे या जो जो दोस्तों तो स्क्षेश FLPS घनापसव०ई फाइन कर सो असे जिलेश सlow Is Thai तक लूझ ठीकनेस ओसवлу अधमा इपयायत फाइन कर सो तीकनेस ओस्ट ए स्टे mess जrüरिसले यहां से थिकनेस वंस्टेम ऊने स्टेम के बाए तौ्ढ कड़ानी खबर ने यो कई दो आ स्टेम पोर्शन चे आ हिल पोर्शन चे अन्य आ टो पोर्शन चे लिबना बेजिक कंसेट कबरो वी जरूरी छे तो आपने सू करी सू आ वीड़ फाइन करी सू तो यहाँ प्रदक्षिना करवानी से यहाँ स्टेप तमारा पूरी दाए पू क्यू जीरो अपन गामा इंडो के अनो स्क्वेर क्यू जीरो अले बिजू काई नी तमारी स्बीसी 175 गामा आपे लो छे डेंसिटी अन्य के अनो स्क्वेर जबा देओ आंसर मली गयो 1.08 हवे एने रांड फिगर करीन प्रोवाइड करवाना 1.2 आपने प्रोवाइड कर्यों जरूरी छे तो ओवरोल हाइड हवे के लिए थे यह से आतम ने सू मल्यों दोस्तों 1.2 तो तो टोटल हाइड के लिए थेगी जैपिटल एच चे तो 5.5 गिवन चे प्लस 1.2 एले 6.7 थेगी चे ओके आयनो प्रेशर डायग्राम बाजू मां ड्रोव कर्यों आप बोटम पा पासे नू के टलू असी भाइन कर लेवानू ब्राबर तो पहला आमली जैसे बेज नू सुत्र याद राखे लो के इंटू गामा इंटू कैपिटल एज छे तो कैपिटल एज अवेलेबल थे गयो छे तो के इंटू गामा इंटू एज करो दोस्तों 40.2 अंसर आवे छे ब् आगए लाइन कर सो तो थोड़ो काम मा चेंजी सा उसे चालो आगड़ वाधिये बेज वीड्थ आकाम थे क्यों कई फोर्मुला आप रू थो आउप रूद है बेज वीड्थ बिजू बिजू स्टे प्रदक्षीन चालो पहलो फेलो स्टेप पत्यों बिजू स्टेप रूत मां 3P अपन 2 गेमा तो यह मां पीस हूं छे दोस्तो तो आज ये प्रेशर डायाग्राम छे नहीं एरिया चे लोड छे एक्चुली कि केटलो होरिजूंटल लोड आऊ सही तो या प्रेशर डायाग्राम नो एरिया फाइंड करो नहीं लोड होए तो फाइंड कर दे ये अस्तो एरिया तो ट्राइंगल छे तो वन बाइटू बेज इन्टू हाइट अब बेज इतली आछे के ये गामा एच ये लखिदम 40.2 अन्य हाइट केटली छे तो आपने खबर बड़ी गे 6.7 छे वराबर कैपिटल एच 6.7 तो आपड़ा पी मली गे ओके तो 3P अपोन 2 ग टो वीड्थ आ केटली राख सो दो में टो नी वीड्थ अन्य शरू तो ये वन थड़ राख हम आवे छे फिक्सत छे आज ये आंसर आयो होए तो कंसिड़ा टो वीड्थ हैनो वन थड़ तमे करी नाको तो 1.12 आवे छे तो ये राउंड फिगर करो 1.2 कर दिदू छे ओके टो वीड्थ नमारी 1.2 आवे दोस्तो ही आँ 1.2 आई तीला ही नहीं आसो देनी पराब ये वन थड़ करनाक सो तो ये मली जैसे आखी केटली प्रोवाइड करवानी तो जो 3.35 ये नू राउंड फिगर करनाको 4 पराबर एटलू तमारे प्रोवाइड करवानू अवे जो राउंड फिगर करिंग पचि वन थड़ नथी करवानू जैहिं आवी छे एनू वन थड़ करनाक जो अनियों और प्रोवाइड करवानों चे पछे यह नूं कर जो नंगा प्यालों आनु ज़रांड फिगर कर सो और पजे फोर ना वन्थर्ड कर चो तो बो मोटू थी जैसे यह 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 आं नथी करवानों आहीं यह ध्यान राव जो थिकनेस ओफ बेस्लेब बेस्लेब नी थिकनेस कितली राख्वनी छे प्रदक्षिणाम क्रिजू स्टेप फासट सेकंड थार्थ थिकनेस ओफ बेस्लेब तो फिक्सच चे नो डॉटिरिया के एच बाइच बाइच फीफ्टीन नी बच्चे कमें 13 कि सको छो तो एच तो आपनी पास एब लेबल छे 6.7 6.7 तो आंसर मले छे 0.558-0.446 पॉइंट चुम्मा लिस्ती पॉइंट पंचावन नी वाचे बेस्ट फिगर कहीं कहीं पांच तो यह लिए फिगर आपने आपके दिये थिक्नेस मां पॉइंट पांच ओके तो यह मली ग्यों अपने थिक्नेस तो थिक्नेस ओफ स्टेम एट बेस अव्या प्रदक्षी नाम पेलू बीजू त्रीजू अव्या चोथ हुआ वे चाहिए आस्टे कि आहां केटलू राक्सों आपड़े नीचे ब्राबर स्टेम नूँ थिक्नेस के सब्सक्राइब करना को सिक्स पॉइंट तो मारो स्मॉल एच बन से स्मॉल एच बनी जाए तो बच्छे आप बेस पासे नों के गामा एच फाइन कर लेवानों माएच स्मॉल एच अब तो के गामा ने एच स्टाड़ त्रिस पॉइंट बे किलो न्यूटन मीटर स्क्वेर मांच सर अवे सू करवानों छे द्यान आप जो मैक्सिमम मोमेंट एड़ बेस ऑप दस्टेम आप स्टेमना बेस पासे मारे मोमेंट लेवी छे मोमेंट एले सुनत है फोर्स इंडो पर्पेंडिकुलर डिस् लोड में यह बता है तो इनी मोमेंट आपने लेवानी छे बराबा तो ट्राइंगल नो एरिया इतमारों लोड बन से इंटू ट्राइंगल छे तो वन थर्ड ओफ कर ऊपर से कांके बेज नीचे छे बेज ती आपने वन थर्ड था है एपक्स ती तू थर्ड था है ख्याल आपने ट्राइंगल पण के ट्लो कंसिडेर कर ऊपड याइंस भी नुख क्कै यांथी उपर तमारों ओर्थ फिलिंग असे ओके रहा नाध्या उपकर उपड दू ट्राइंगर याइंस भी नुख आपने consider कर सू, जो 1 by 2, एनो base आपने find कर ली तो, जार यो 37.2 जवाब आयो तो यह नो base छे, तो 1 by 2 into base into height एनी थेगी, 6.2 और small h, अहीं आसुदी नी चेच, अहीं थेले नहीं आसुदी नी, small h, 6.7 चेए, capital चेए, उर्फ करना कुछ, 6.2 आपने लेवानी चेए, small h, चाला, एले आपना area माले, 1 by 2 base into height, एरिया यह तो यह लोड, और यह पर्पेंडिकुलर डिस्टंस, बराबर इसी जी थेया, डिस्टंस के लुग सासे 1 third, आंसर मड़ी जैसे 238.32, फेक्टर मोमेंट कर ना को, 1.5 मुल्टिपले करो, और 357.48 आंसर आवी गयो छे, हवे आपने ना आता त्यार सिखीना आया छे, ना आता एले, ESD नी अंदर, डिपलोमा होड़ा आता, तो यह डिपलोमा 6M नी अंदर सिखीना आया छे, तो MU is equal to .138, FCKBD square, बराबर FE 415 माटे नवा फोर्मूला छे, FE 415, बराब 800 माटे सूं, तो हिया, 0.148, बच्छी छलो ग्रेट छे 500 माटे सूं, चे 0.100 ने, ते 30, बराबर आ कबर हो भी चुए, तो MU आपने जे माले होए मूं की देवानू, XOR3M, MCK20 आप्यों छे, B1000 लेवानू, पर मीटर माटे नूं कामका जासे, रिटेनी गोल लांबी तो गणी यासे, 10 मीटर, 15 मीटर, 20 मीटर, लांबी होए, पर 1 मी करना त्री करवानी होए, आन्ने, D2M, D, फाइन करो दोस्तो, तो, इफेक्टिव देप्थ मले, 359.89, इफेक्टिव देप्थ है लगई है, जा आप रेइंफोर्स्मेंट मुक्सू, तो यह नहीं इफेक्टिव देथ, तो यह माँ बनने बाद यू, कवर एड करना हो, दो माँ अचे, पॉइंट मां आरे लगवा होए, तो पॉइंट 45 मीटर, 0.48 मीटर, 450 म, ओके, विर्थ ओफ हील सुनता से, जो तो हमाँ, आ हील के बाद लो पॉर्सन, तो टोटल आपनी पासे, बी छे, जे आपने 4 मीटर प्रोवाइड करें, बराबर, बी कितलो छे, आपनी प अने मतिया स्टेम, यहले 2.35 आपने आमली जैसे, आप वस्तुचे यह 2.35, टोटल तेक्यों 4, चालो, पची प्रोवाइडे टोप वीर्थ ओफ स्टेम, टोप वीर्थ यहले दोस्तों आनी बाद करें छे, युनिफॉर्म नाथी ठीकनेस तमें जो, यहनु कारण पन तमने समझे भी दो, कारण सुकाम युनिफॉर्म राखवानी जरूर नाथी, नीचे वदारे राखे चे, उपर ओछू राखे चे, उपर कोई घणत्री नाथी, एजटेस ले लिदू छे, बराबर जेम लेओ वो यहेम, तो 0.20 ले लिदू चे, तमारे ले लेवानू, 0.20 लेओ 0.25 लेओ कई वान दो नथी, नीचे सुकाम वदारे राखे कांके जो अर्थ मटीरियल यहां बदू भरेलू असे दोस्तो, तो तम्हें प्रेशर डियाग्रम जो जेम जेम तम्हें नीचे जाओ छो, एम में लोड के वो थाई चे, वधतों जाई छे, आजा प्रेशर डिया अन्य करल्में, करि Wählitt करिया चे कि नीचे बैरे यह रेइंफॉर्समेंट ट्रोवैट करसू खै नीचे मोमेंट बादार उप्रैट्रवाइड थासť लोड बादार ने इक विं, आले नियाक काप ए आकँए ऐची बैल्क तो आ वस्तु समाज वाते ज में जरूर्य जरूरी आवे छे ओके तो यह पॉइंट ट्वेंटी उपर नी तमाले लेवने यहां दर आखिले पॉइंट ट्वेंटी बस तो आपड़े डायमेंशन फिक्स थी गया छे विशेस ने अंदर आपड़े प्रोवाइड करी छे सीयर की अने सीयर की यहां में बता भी ना थी पर नीचे आविर इतना वी जैसे असीयर की आऊ से तमारी एक एक्स्ट्रा अटलू पोर्शन आऊ से बो ब्लेक थी बताई दो वेनास डायमेंशन तमारे केटला राखवाना फिक्स अच्छे केटलू नीचे उटरवानू तो जे तम्हें थिकनेस ओफ बेस लेवावी थी पॉइंट चे 0.5 तो एतनु जा 0.5 नीचे उटरवानू आज ये तमारी विर्थ आवीचे 0.45 स्टेम नी तो एज विर्थ तमारै आनी राखवानी 0.45 फिक्स ते यह कबर पड़ी दोस्तों एक दम ४ीजि केटली तो श्लेब जयतली विर्थ केटली तो ये चेम नी आवी लिचे टल तमारों 3 माक्ष नूं काम मत थयू छे है फुरू 4 माक्ष में पुझी शके प्रमोटा भगे तोण माँ चे तो फटा फट स्पीड मा ना काम तमारे करी देवान। चलो हवे आपणे stability calculation माटे जीए stability analysis करिये तो एना माटे आपणे जसू आई या ओके दोस्तो तो retaining wall नी अंदर आपणे preliminary calculations करी लिदू छे जेनी अंदर आपणे retaining wall ना dimensions मली गया छे आपणे आ dimension मली तो टोटल 0.45 450 mm ली देलू आपणे आपणे मली गयो ले छे पछे आपणे आ dimension मली चे hill 2.35 छे टोट चे 1.20 CR की आपणे प्रोवाइड करी चे 0.15 और 0.5 नीच डेमेंचन ही लखी दों दोस्तो आपणे आपणे वर्टिकल 0.5 नीच आपणे CR की प्रोवाइड करी छे stem नी top width आपणे 0.2 प्रोवाइड करी छे आपणे पासे small h चे 6.2 आना capital h चे 6.7 ओके तो आपणे प्रेलिमिनरी डाइमेंचन काम पूरू थे यू अत्या सुधी नूं काम करों एना स्टेबिलीटी केल्कुलेशन अथ्वा तो स्टेबिलीटी एनालीस इना चार माक्स तमने मलता हुए छे तो दोस्तों एक एजर इतना करवानुचे क्यारेक सात माक्स मां पड़ भुछाई हुचे तो बराबर ध्यान आप जो एकदम सान्ती थी आपने समझे टेक्सबूक दोस्तों नानी चे जीनी चे समझू कंजस्टेट थी जैसे मां तो में अलग ती यह फिगर बना मिन राखी छे अब एकदम स्पोस्ट फिगर तो अमने देखाए छे अब एनी अंदर तो में जो प्रतम आपने जे काम करवानू था से काम करवानू था से होरीजोंटल लोड स्पाइं करवानू ओके तो आपने होरीजोंटल लोड रेचना करें आवे दश्वंटल लोड करें आवे दोस्तों अनि अंदर तो आप बाद था से होरीजोंटल अंदर और इनो यह त्राइं लोड नो अपड़े प्रेश्टण दयाग्राम नो ताम एयरिया करें वह इतलो तमारू एह और रॉरीजॉन्टल लौड नमारों इसे टरों टरू डियाग्राम नो आपड़े एरिया फाइंद करें चल्व तो भाइज पहलो पहला थो हाइट तो आपने खबर चेंट शिक्स यह नो आंसर आभी जैसे 40.2 ओके तो अनो एरिया फाइंगल से प्षेप चे तो ट्राइंगल नो एरिया सुन तो तम नहीं बताया उच्छे चुब वन बाइटू बेज जो फोर्टी पॉइंट टू आभी ओन्या हाइट 6.7 टोटल बराबा ले तमना 134.67 यह तमारो मली जैस है horizontal loads अटे के अनो परपेंडीकुलर डिस्टन्स फ्रोंग एटमार एंग करवानों चे फ्रोंग एइक पॉइंट चे दोस्तों तो यह पॉएंट चे तमारो आह पॉइंट तमारो एट आप फॉइंट सो दिन आनो परपेंडीकुलर डिस्टनस जो यह तो जो लोड तमारो अपर लाग तो से यहां रितना होरिजोंटल लोड यहां उपर लाग तो से तो एट लगए यहां सुथी ना पॉइंट अच्छे तो आप पर पेंडिकुलर डिस्टन्स के लूट है तो आपने खबर चेंगे जिती के लूट है वन बाई थ्री एपक्स थी था है टू एच बा माली जाए तो यहां मोमेंट मली गीछे तमने ओवर टनिंग मॉमेंट के वैब कि ओवर टन करावा अनों प्रहत्न कर से आन डा डा डिरेक्शन मालाग से आम फशे लेवर्ग ंत लोप वाइस ओवर टर्निंग मॉमेंट और तो तो 300.31 जबाब है जहाए तो आए यहां पच तो पहला वर्टिकल लोड टोटल थसे केटला दोस्तो तो जो सेल्फ वइट छे टोटल ये वर्टिकल सह से बराब डाउन्ड डाइरेक्शन वा लागता हो तो आपने यहां आपी देए नाम निद्रेशन करी देए आथा से तमारों देए वन अधर एक ना सीजी पास लोड बताई दो चू डवलीव टू यहां था से आव डवलीव थ्री यह नीचे आउसे डवलीव फोर आने आव डेक फिल नौ आउसे वर्तिकल लोड चैनल कामकाज अपने समझ वाना चाहे तो सब्व्रतम तमयों के वर्तिकल लोड फाइं करवा चाहे तो यह इतनल कर सूँ तो आटेबल आखो इनू बनावेल चैनल कायं याद रांग जो दोस्तो आपने जेते पोर्शन नो एरिया कर सू इन्न गुणि आपड़े इनी डेंसिटी मल्टिप्लाई कर देशो आ आपड़े काम करवानों छे एरिया इन्टू डेंसिटी नो ब्राबा तो पेला लोड टाइप पर्टिकल लोड परची परपेंडिकुलर डिस्टन्स फ्रोम ए यहले आ पोंट थे यहनों डिस्टन्स फाइंड क ट्रेपजोडल टैप नूँकिया बराबा पॉंड आपड़ेस्टो कर दिजूछे नुब ये पार्त में डिवाइड कर दिजूच्अ रेक्टेंगल पार्ट छे ए ए ट्रायंगल पार्ट थे तमारों पहला रेक्टेंगल पार्ट नी आपड़ेवात करिये छिए तो एनो मुल्टिप्लिकेशन इन्टू डेंसिटी कॉंक्रीट नू बने लुँआ से आर्सी यासे लार्सी नी डेंसिटी 25 फिक्स बराबर एला आंसर मली जैसे अभी यहनू पर्पेंडिकुलर डिस्टंस फ्रॉम ए फाइन करवानू छे एट लेके जहां सीजी छे त्यां थी आ ए प बड़ाब आर्सी 2.2 2.35 चे उपरपन लगी दो हुआ मारे आ डव्यो आज मारू सीजी चेए सीजी संजीलों यहां आवे चे तो अहीं थी आ डिस्टंस मारे जोई है तो आर्सी काम से पहला तो 1.208 लो प्लस 0.25 अटलो अने पचे आखु पॉइंट टू छे एना मारे सें बड़ाबर आ रेक्टेंगल नो बेस की सको तो में अने पॉइंट टू नो हाफ अभी गो पॉइंट वन पॉइंट फाइफ फाइफ कमने माले गिए अब यहनों मल्टिप्लिकेशन बाजुम माली जैसे आंसर चलो पर स्टेंब टू नो जै रेक्टेंगल पार्ट पच्छ दिस्टन्स फ्रोम ए आमां थुरुक ध्याना आप जो खास ए सुधिनो डिस्टन्स जोए चे बराबर ए थी आ पर्पेंडिगुलर डिस्टन्स तो के ट्लू था से तो ए थी गणो क्या एन उपर थी आ गणो से मां जैसे तो पेला वन पॉइंट टू जीरो तो खराज ले 1.2 लखी दिता पच्छी हवे मारे अइंठी लेए नहीं आ सुधिनो डिस्टन्स जोए है हवे आ ट्राइंगल छे एमा मारे अइंठी आ डिस्टन्स जोए चे हवे एम आ जे हूं डाइरेक्शन नी अंदर बात करू छो आव मारी डाइरेक्शन जे चे ये डाइरेक्शन मा कर देऊ पोड़े 2 x 3 x 2.25 कांके ट्राइंगल छे एपेक्स ती लेवानों था से ले तू थड करें लूचे ले 1.37 तमने मली क्यों अब यहनों मल्टिप्लिकेशन मल से 26.something बाची बेज स्लेब नी तमें बात करो आखो आपनों बेज स्लेब छे टो आने हिल तो एनी अंद तमें जो सो तो आपड़ू आचे W3 तो एनो एरिया केटलो था से लोड माटे एरिया जो से तो आखो आ डिस्टन्स केटलो छे का बचे दोस्तों आप बद्दानों टोटल करो तमें 1.20.45 और 2.35 तो टोटल डिस्टन्स तमने नी वीर्थ आपने मली छे 4 बाबाबा क्लकु पुन्या पोड़ाई और यहनू देंसिटी करना को एरिया इंट्यू देंसिटी लोड मड़ी गयो और यहनू सीजी तो इजी थे गया चार आखो छे होरिजॉंटल ली तो हाफ केटलो असे चार नार्दा बे सिंपल बात छे तो पशी बैनने मल्टिप्लिकेशन मोमेंट मल पुट्फी थे गया तो पहला तो पॉइंट फोटी फैव आफ्या पे लोग वे लोग अप्लास कर दूपर गूँटंपर लोग पिस्टंस थे गयो होता है तो एरिया जो आता से तो यह भूवर आता है तो फो इल्थे, ने अदर फारद पे तो फॉन ऐरिया जो आता से अ अने हाइट केटली थास एनी 6.2 तो 2.35 अने 6.2 अनो एरिया अने इनी डेनसिटी में खास ध्यान आप जो दोस्तों बद्धे 25 पचिस आभियो छे एना सीवा यहां 18 आभियो आपके यह कहें कॉंक्रीट ना थी भरेलो आर सीषी ना थी काम यहां तो बैक फिल होवानू अर्थ माटीरियल होवानू तो अर्थ माटीरियल नी डेनसिटी जे गिवन छे आपड़ने बराबर 18 तो ए आइटीन आपडे तियां ले भी पड़ से कॉंक्रीट नी आपड़े ल प्वाएं लुट प्वाएं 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 पॉंक्रीन आख फोएं प्रीशतालेश बढ़ाव चार सो परचास से नीचे नुट इसना लखी दिडू अच्छिए आपसे यह नूं हाफ चाहां के रेक्टेंगल से तो नहाव 2.35 नहाफ ए लिए तॉटल मोमेंट नों टोटल करसो तो ए मल से जैने के वाम आवे छेंग मौमेंट अथवा तो रिस्टोरिंग मौमेंट कांगे ऊपर जै वह रिजूंतल लोड वाड़ी माड़ी ती इतमारी आवर इतना और हैं धक्यों अन्टी क्लोक वैज यह आब दी के विद इतना फरसे तरफ में मोकलो आंगे आम अम बता लोड ने ये तरफ मोकलो ऑने तो एब दी डिया ड्रुबी духов type joy train निंगती ने रिस्टोर कर से रेसिस्ट कर से लेने रिस्टोरिंग अत्वा तो रेसिस्टिंग मोमेंट के वाई अन्य आजे टोटल लोड मल से यह बधनों टोटल सिग्मा डबल्यू तरीके तो आप रमाने टेबल तमारे दोस्तो व्यवस्तित तेयार कर देवानों टेबल तेयार थे जैपच्छी अपड़े काम आगड करवानू छे एकस बार फाइन करशू एसेंट्रीशिटी फाइन करशू अन्य पच्छी आगडवत्षू तो जो अवे इक काम के वी रितना था है यह आपड़े बराबर समझता जहिए चलो अवे जानों काम नथी ने उम बार काटी ना भुच्छो दोस्तो व्यारस्तित आपड़े समझिये जो दोस्तो यह काम थे यह आले तमारे पाची सिद्धू सिग्मा डब्डू डखवानू आवी लाइन बेंड लखवानी तमने जरूर ना थी बराबर तमारे सिद्धू काम कर देवानू चै चालो तो सिद्धू आद लखी नाग जो कि एक्स बार नो असिदू फोर्मिला तमने बनाई अग एक्चली वस्तु सोचे मोमेंड लीदी चेने एक्वेट करीचे बराबर आम दो वेरिग्नोंस थीयोरम डाइप नू के वाए बहुँ डीटिल में तमार जबात ना थी टाइम एन नहीं होए तमारी पास है फटा फटा एक्जम्पल पूरो करवानू होस्ते ले एक्स डवल्यू तो मैं जो इस वोच ओं चाहां तो आवरी ते तमने एक्स बार नो आंसर मड़ी जसे यह मले चे वन पॉंट सिक्स नाइन मीटर पची तमें एसेंट्री सिटी फाइंड करो एसेंट्री सिटी ने सिद्धी फोर्मिला बी बाइटू माइनस एक्स बार ब्राब ए इन थी आतलो डिस्टन्स जे आपने सेंटर थी दूर खसी गयो लोड एन आपने एसेंट्री सिटी कहिए बराबर एसेंट्री सिटी फाइंड करो तो बी बाइटू माइनस एक्स बार सिद्धू सुत्र याद राखे लिए बानों तमारे बद्धी वेल्यू चे आपनी पास यहां मिनिमम्म प्रेशर एक भी जैने हिल पोर्शन नो के वाएस है तो खाली यह प्लस नहीं जगे तो मारे माइनस सयंकर देवाल नीचे ओके ले तमने नहीं पन अंसर मल से अब फचे ओके छे नोट खेक खबर पर से तो हम्मेसा याद राख जो दोस्तों के पी मैक्स नो मेक्सिमम प्रेसर तमारों सोईल उपर आटलो आउसे तमारी सोईल नी कैपेसिटी के लिए एक्सो पंचो तेर नीचे एना करता ओच हुए तियां सुथी बांदो नी अने मिनिमम प्रेसर चेने दोस्तों क्या रहे नेगेटिव ना हुए नेगेटिव काँ जोनेगेटिव माँ जाए तो तो तैंसनया था योगया ना थी प्यारे नेगेटिव ना हुए जिजी रो चाल से पर अवनेजसे ना नहीं चाले नेगेटिव माँ यहले no tension at base, tension आवानू नथी, ओके तो आपने tension नथी आगड़ गदो, चालो, हवे फाइन करवाना चे बे, factor of safety against overturning, एक बस्तो यह फाइन करशो, और factor of safety against sliding, आप बे बस्तो आपड़े करी नाखे, यहले पछे आपड़ो आ stability analysis नू काम चे पूरू थासे, तो पहला जो factor of safety against overturning fine करवा है, तो तमारी पास आप मोमेंट तो छे, रेडी छे, बराब तमारी इतना लखवानी जरू नी, सिद्धू, आप फॉर्मूला नाखो, FS is equal to MR upon MO, एला तमने MR and MO नी value छे आपड़ी पासे, तो सिद्धो जबाब मली गया, और एनो answer हम्मेंसा 1.55 करता greater हो जो यह, तो सेप छे, आपड़े overturning नी बाबत मा, ओके, पजी factor of safety against sliding नी आपड़े बाद करिये छे, तो पहलो sliding force, तो horizontal force के टलू लागे छे, दोस्तों, सिद्धो sliding force, बच्छे आने resist करता force के या लाग से दोस्तों, तो बिए force लाग से, यह तो frictional force लाग से, बराबा, जह जम इन साथे connected है, तो friction लाग से, बिजू passive pressure लाग से थी, तो फाइनो total मार दे सुन, पच्छी ratio ले सुन, आपड़े sliding force और बने ना total नो, तो पहला इक frictional force व्यवस्तित, फाइंड करी आपड़े, तो frictional force तो से, मियू इन्टू सिग्मा डवली फिक्स एनी फोर्मुला आचे, मियू तमने डेटा में अवेलेबल छे, 0.5, बराबा, आपित दितो छे, और सिग्मा डव्यू छे, ए वेल्यू आपने माडी छे, ए वेल्यू आपने पूट कर दी, तो आप एनों आंसर मली कि आपने पच्छी बिजू जे चे पेसिव प्रेशर बराबर नहीं जे लागे अंडर सियर की एना माटे तो खास आपने सियर की प्रोवाइड करिये ची है, यह ओके आगे अगे अटला माटे, तो सियर की माटे नों तमारे पेला दाग्राम तमें बनाओ, तो केपी इंडू गामा एच वन यह तमारो बेस था से, चो पेसिव प्रेशर नों कोफिशंट यह पहली वकत यूजते हो केपी, तो केपी नी वेल्यू थरी चे, गामा एट इंचे ने एच वन के लिए था से, पूइट पांच प्लस पूइट प अने तमारो आज जे पेसिव प्रेशर फोर्स चे, इंचे वन बने नो टोटल कोर यह रिस्टौर कर से, अई यह जे बेक फिला से धको मार से हम, खसेडवा नो प्रहेत न कर से, ज्यारा फ्रिक्शन और पेसिव प्रोर्स चे यह न बचाओ से, यह खसेडवा नही दे, भाल स्टेबिलिटी एनालिसीस चेप करवाना आवे छे क्या रेक साथ माक्समा क्यारेक चार माक्समा पॉई छे होई छे नहीं होई अच्छे थुड़ुक लेंधी छे लखवाने स्पीड खुबज राग जो दोस्तों अन्या फिगर जे छे ड्रो करवी जरूरी ना थी मातरा डायाग्राम तम्हें बताई देसो तो पन चाल से जटलों ओछू काम था ये तलों सारू छे तमार माटे आप फिगर पन ड्रो करवानी जरूर ना थी बराब फटा दोस्तों तो हवे करिये डिजाइन आप स्टैम तो स्टैम डिजाइन नी आंदा दोस्तों मैं गणू बदू तमार माटे इजी काम करी दिदू चे टेक्सबुक नी अंदर बहुच हार्ड रीते तमने समझावा मा आवियो छे बराबर ये एकदम इजी छे और शोट माँ प स्टैम ना बेज पास से मैक्सिमम बेंडिंग मोमेंट तो मैं अल्रेडी गणू अल्रेड़ी गणी चुक्या छो प्यल्ला स्टेप नी अंदर फिक्सदी डाइमेंशन नी अंदर जारे आपड़ा विर्थ फाइंड करता था जे आपड़े 450 mm प्रोवाइड करी छे तो येना स्टेप नी अंदर ओल्रेडी आपड़े गणी छे लो में डाइरेक्ट लखी नागी छे यह प्रावा फरीती गणवानी नी टेक्सबुक नी अंदर तो फरीती गणेली छे आपड़े नाथी गणवानी तो 357.49 जवाब आवी गयो छे पछी पीटी नू फोर्मिला सू परीची छी आपड़े आप फोर्मिला थी ओके तो आनी अंदर बदी एफसी के फ़ाई 4.6 एम् कर देवानू 400 mm तमारो डी था से एफेक्टिव देप्थ तमने पीटी मल से 0.730 परसंटेज पछी पीटी बीडी बाए हंड्रेट सूपरीची छी है पीटी बीडी बाए हंड्रेट 2920 पछी आना प्रमान एस्पी 16 मधी प्रोवाइड करो अथो मेन्यूवली कैलकुलेशन क प्रोवाइड करवाऊं आवे छे 20 mm ना प्रोवाइड करिये ची है अन्य स्पेसिंग राखे ची है 100 mm सेंटर तू सेंटर प्रोवाइड एस्टी आपडो बने छे 3142 mm स्क्वेर ओके आ सडी आमां मारे बतावा है तो क्यां बतावा ना एक वस्तु एपन के दो टेक्सबूक मां जे फिगर छे एमां बद्धा कंपोनेंट डिजाइन करे ला छे एले बद्धाना रेंफोर्समेंट नी डीटेल आपी छे जारे तमने एक्जाम मां अंदर कोई पन एकज कंपोनेंट पूछ से एले एज कंपोनेंट नी रेंफोर्समेंट डीटेल तमारे बतावा नी त तो आपड़े स्टेम छे तो स्टेम मा में जे बार छे कया छे तो आए उँझे ब्लू लेंग थी बताऊ चुगे आपड़े रितना जे सडियो होसे में ए छे तमर्वा रेइंफोर्स्मेंट 20 mm नो 100 mm center to center चलो अब एनो distribution still जे असे आपड़े आ रितना बताऊ सो distribution still एनी calculation तो एतो minimum प्रोवाइड कर देवारों minimum केटलो प्रोवाइड कर सो 0.12 % तो 50 BD by 100 अब एनो डी केटलो लेवानों जुगो तो एनो डी छे ने average depth average thickness of stem अहीं आपड़े 200 प्रोवाइड करी छे उपर एनी width अने नीची जता-जता नी width वधे छे शाड़ा 400 थाए छे एले 200 अने 4500 ने average तमें लेए लेशो 325 आउसे बराब तो तमने AST वी रितना बली जसे अले 399 आवेचे एना प्रोवाणे 200 mm सेंटर टू सेंटर मां 10 mm ना सड़ी आपड़े प्रोवाइड करिये छे जिनों प्रोवाइडेड एश्टी बने छे त्राण सोनियों वज एक्जेट आवे छे बराबर तो आप नमाने काम चाहे तो यह आ सड़िया छे आज में टपका करें नहीं तुमा लखी देवानों यह 10 mm नो छे अने 200 mm सेंटर टू सेंटर चे परची ओन आउटर फेस आउटर फेस आउटर फेस चे यह तमारी टेंशन फेस चे आयनी आउटर फेस चे तो आउटर फेस मां यूस करवानों छे 0.06 परसंडेज एना हाफ रैंफोर्समेंट पाचू बोथ वे मां एतले यहनों जा वर्टिकल बार आउसे वर्टिकल डायरेक्शन और यहनों जा डिस्ट्रिबूशन स्टील आउसे यह बन्ने डायरेक्शन मां तमारे सेम रैंफोर्समेंट प्रोवाइड करी देवाना चाहिए तो जो पॉइंट ट्वेल नाहाफ करन क्या 0.06 सिद्धू रैंफोर्समेंट पर हाफ करी देवानू हाफ कर वह तो सुकर वानू स्पेसिंग डबल करना को तो रैंफोर्समेंट तमारा हाफ थे जाए तो बस्वोना करना क्या चार सो में मापने प्रोवाइड कर देशो टेक्सबूक ने अंदर यहां खोटू लख यह प्रोवाइड में लखी नाको कि पाई 10 mm 400 mm center to center बोथ वह ओना आउटर फैस तो आब अच्वनमा यह जावी ज़से हवे कर्टेल मेंट आवे चे कर्टेल में एकले सू दोस्तो तो कर्टेल में एकले आज यह तम्हें ब्लू लाइन वाड़ो में सर्यों जे वीस एमेम नो मुक्यों छे फ्रॉम एकले 6.2 mm नी हाई 6.2 मीटर हाइड छे तो आखे आखा मां सेम सर्यों उपर सुदी जरूरी ना थी क्यांकि आपने समझिया हाँ चाहिए यह ऌछ लोडए जेने नीचे वधर हुशे मोमेंट पर नीचे वधर यावह तले गोषिछे उपर भी सज मव करीश राखी से सोय में अबर तो यह नुद आकार करना पसे तो नीचे आपने वधर आवे छे तो इन्हें रचिट क्रावा माते युद ईश्टिल जो द्थे ऊपर अपने उछु गूँ से नीचे राक जा से तू फमार इंख से ऊपर ध् ang barrel अनुन कुट से चरोड पर को डंसे वर देव द्रीकोट से लेन्द हर हाड पां छे इंक से बने चे एक क्यूबिक चे एच क्यूब बाड़ू तो यहने सोल करवा माते तो केल्कुलेटर नी जरूर पड़ से 991 यह तो मारी पासे नहीं होई और होई तो बहुत सारी वाचे पड़ मोट्टा पासे ना थी तो आ रिच चे अमा काई इस इक्वेशन बनवाना ना थी सिद्धो आंसर मल से तो यहना माते वी नो धेट आपड़े जानिये ची है के वी नो धेट एवरिफिंग जोल्या एम्यू सेक्षन टी बीम टी बीम नो आपड़े चेप्टर छे इनी अंदर आवे चे बराबर ती बीम नो डिजाइन नो एक्जांपल करिये चे त्यारे मोमेंट आरी त्य फाइन करिये ची तो जेड छी आपनों लेवर आम चे पॉंट सत्यासी एस्ट टी नू फोर्मिला तो टी ज सब्जेक्ट बनाओ मुना छेद मां जतूरी बद्यू आपड़े चे अपने लिवर आम चे आपने लिवर आम नू काम ना थी हाइट नू काम चे तो आपने यह हाइट लखी दीचे बराबर एच जेड नीचे ग्याए बिजू आपने आपने जानिये चे दोस्तो मु आसूं चे मु चतूर करे विचार दोस्तो तमना माइड मा क्लियर थे यह उख़ेगा चाहा वस्तो आज तमें सब लखी चे यह वस्तो सू छे आपने जे प्रेशर डाग्राम लख्यू तो पल्ला स्टेप नियंदर बराबर तो यहां आई यहां बोटोम अब दे स्टेम पासे नी मोवमेंट चे जो वन बाइटू बेज इंटू हाइटी ट्राइंगल नो एरिया थे गियो स्मोल एट सुधी च कंसिडर करवानू छे आने वन थर्ड इंटू एच यह उसी जीती डिस्टन्स ते गियू कबर ना खेलू चे तो वन बाइटू बेज इंटू हाइट ने वन थर्डेनों सी जीती डिस्टन्स एला मोमेंट मड़ी आपड़े आपड़े आज मोमेंट दोस्तों आ फाइन करी ते आपड़े त्रहं सब्सक्ता हो ने फैक्टर करना मोमेंट आऊ से यह बद्दी जो वेल्यू त पड़े नथी करवानी आपड़े आपड़े यह बद्दू मल्टिप्लाइ करो तो 3 2 6 के गामा एच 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 क्यूब अवे जो के गामा औने 1 बैस एक्स कॉंस्टन्ट के वेकाधी नाको तो प्रपोस्टनल नी साइन आगी जाए एच क्यूब ओके तो हवे थास नूं थासे दोस्तों कट थासे ले एस्टी प्रपोस्टनल टू एच स्क्वेर आवे छे अवे घणी वकत डायरक्त तमया लखी देजो चाल से चाहरे तमारी पास से समय नहों होए फट अफट पेपर पूरू करवानू छे त्यारे इमर्जेंसी नियंद वी नो देट कर इ स्कवेर हैं में इस लख अलग लग रख हूँ है नो लखी सका है मैथमेटिक्स प्रमाने स्टी वन अपोन एस टी टू एच वन स्क्वेर अपोन एच तुना स्क्वेर हैमले स्टी वन सूच है आपने रेंफोर्समेंट ऑ ह कल्तेलमेंट चेतलों कट करवानू छे ए एस टी- Google to total reinforcement ह1 height of curtailment है हाइट होफ्स टेम है ले ऐस्टी वन अन्हें ऑफड़ा चाहीं निक अचाहे बाकिए टोटल हाइट अब स्टेमिन्य टोटल फ़्समेंट कर्टेलमेंट कि चाहिए आपने यह कंसीलर कशुप पचास टकार गडेंट के पचास ठका कट करवा चैप अब इसको के पचास टका यहले सो यह पचास यहले हाफ देग्यों सो ना अड़्दा पचास हावे एस्टीवन टोटल वन लई आपड़े तो आथ ही जाए पॉइंट फाइव एना हाफ कर देवाना ओके एच वन नो स्कुरी तो फाइन करवानुच है एच वन हाइट ऑफ कर टेल में पर आपने बोटम थी जोई एचे तो बोटम थी जोई तो टोटल हाइट माथी उपर नुझे आगी कट मारवानुए माइनस करना आख सो यह नीचे थी मल से 1.82 मीटर है तमारे कट मारवानी थाए और आपने थोडिक एक्स्ट्रा डेवलोपमेंट लेंथ प्रोवाइड कर अत्वा एसपी 16 ना कोड माथी पर तमें सिध्धिया वेल्यू पर लखी सको चो अपर प्रकोड माज हो ने फाइंड करूए ना करता आसस तुबर सको 47 इंट फाइड करना को यह तमने मली जैसे 940 में एसपी 16 माज जहीने जो तमारे करूँ हो हो है तो एना प्येज नंबर क्या छे यह पेज नंबर हो तमने जड़ा वी दो पेज नंबर उपर थी तो मैं काम करी सको और यह ना प्येज नंबर चेंग ओन इसपी 16 पेज नंबर 184 आना उपर थी पर तम्हें डेवलोप्मेंट लेंद्ध फाइन करी सको चो डिरेक्ली ओके 940 है मैं ए बोटम माज आ 1.82 आने 0.4 आनो मीटर मा 2.76 आने 2.75 करना को नजीक महां दो नी आवे राउंड फिगर इट लो राखी आपड़े तो कर्टेल 50 परसंटेज बार से 2.75 मीटर फ्रम दी बोटम आप स्टेंप अगया सूं करो चो साइब क्या बताओ चो के खबर नदी पड़ती चलो फिगर म बताओ तुमने समझे लो कि आपड़ा टोटल रेइंफोर्समेंट छे हाइट है कि पचास्ट का सडिया ने नीचे तिकट मारवाना चाहिए अब आपड़े नाम केटली हाइट छे 2.75 यहीं थी 2.75 ले लो समझे लो कि आ यहां सुधी राखवाना चाहिए बाकी नाने काप मारवाना चाहिए बराबा अजू वजा रहे यहां सडिया बतावी दोस्तों अबे तमें जूओ पच्चास्ट का करवा चे 2.5 ले ले सुधी लो कि आ हाइट आपड़ी 2.75 सुधी नीचे बराबा तो समझे लो का पैलो सडियो चे यहां खो राक्षू बीजो सडियो करवा बार उड़ा नाक्या तो आवस्तु चाहिए सेम वे करटेल 50 परसेंटेज रिमेनिंग बार एट 4.75 मिटर फ्रों बोटम उपस्टेम हजी दोस्तों आज बदा सडिया उपर जाए छे ने एने हजू कट करो यहां थी 50 टकाने कट करो यह एक राखवान वड़ी कट वड़ी वड़ी कट एवी रितना तो केटले हाइट चुदी 4.75 आपने लही लितेली छे क्या आज यह कलकुलेशन करी 2.75 यहां टू मीटर एड करना क्या चे आपने डिसाइड करवानों तम्हें 2 करो 1.8 करो 2.2 करो यहां हाइट केटले आपने लिचे टोटल यहना उपर आना बबब्य मीटर जेवू तो रिवू खपे 1.5 तो रिवू जो यह मिनिमम तो आपने बाकी ना वज्या चे यहने पड़ करिये 4.75 समझे लो कि यह आपनो ही यह सुदीनों डिस्टंस चे 4.75 आपने यहां लाइन ड्रो करना किये एक राख वानों बीजो कट एक राख व यह 6.2 माइनस आ 4.75 माइनस करना को 4.75 एले 1.45 आ हाइट आउसे जमारी 1.45 ब्राब यहनों बांदोने थी 4 से एक लिए 1.5 जे विजे प्रोक्स के बासे तो आव वस्तूशे ब्राब आई थी आपने कट मारी यह थी 2.75 है बच्छी यह एक्स्रा टू मेंटा विजा त्या पर टोटल 4.75 है तो खास यहां बताओ पर से वाडी नहीं तो यह थोड़ुक डिटेलिंग तमारे छे टेक्स्बूक मां फिगर आपी छे इमां थी खास चोई ले जो अने प्रम्मान आगी रितना तमारे फिगर बनावा है था से नीचे कोई पन बीजू रेइनफोर्समें तमे तियां बताओ तो दोस्तो आ रितना आखू स्टेम नी डिजाइन था है चे तो बराबर कर जो जीट यूनी अंदर मौस टाइम पी छे बहु बदी वकत आप उछायलू चे तो खास साथ माक्स तमारा जाए नहीं यह बाबत नू दियान राग जो अमा कोई प्रम प्रक से आपना 1000 सब्सक्राइबर्स पुरा थाया चे आपनो खूप चारो सहकार प्राप्त थायो चे सपोर्ट माड़े चे आवन आवो सपोर्ट आपता रेजो अने आवीज रितना सात्य माड़ी आपने एंजीनेरिंग नी अंदर आगड़वदी सु अगेइन थेंक्यू सो मच अपर कि ओग चे आपने वीज